अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा आपकी अदालत rajat sharma के साथ।
नमस्कार, आपकी अदालत में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दुबई के सुहानी शाम है और आज जो सुपरस्टार मेरा मेहमान है, किसी का भाई किसी की जान है। कभी बजरंगी भाईजान है तो कभी सुल्तान है, हिंदुस्तान की शान है, आपका चहेता salman khan है। Please welcome salman khan. Salman, बहुत दिनों से आपको ढूंढ रहे थे, आइए,
बैठ जाओ।
आपके लिए कटघरा तैयार है।
हाँ, ये मेरी आदत छूट गई है सर, सॉरी, काफी लंबा चला ये, माफ कर दो।
35 साल का करियर है सलमान, एक से एक सुपरहिट, लेकिन 9 साल से ढूंढ रहा था मैं आपको।
जी सर,
आपकी अदालत में आपको आते आते 9 साल लग गए।
पता नहीं क्या क्या पूछेंगे, चलो आप पूछेंगे, पता नहीं क्या क्या जवाब मैं दूंगा। प्रॉब्लम आपके पूछने से नहीं है कि प्रॉब्लम यह है कि मैं जवाब क्या दूं। ये जो माइक है ना, बड़ी डेंजरस चीज़ है, और जो कुछ दिमाग है वो उससे भी डेंजर है, क्योंकि हम एक चीज़ कुछ बोल जाते हैं और लोगों, हमको ऐसा लगता है कि लोगों को समझ में आ गया है, लोगों के समझ में आ जाता है लेकिन उल्टा आता है, फिर उसके एक्सप्लेनेशन देने पड़ते हैं, फिर माफिया मांगनी पड़ती है। <laughs>
तो आइए शुरू करते हैं आपकी अदालत में आज का मुकदमा। पहला इल्जाम सुपरस्टार salman khan.
आपकी अदालत में सुपरस्टार salman khan पर इल्जाम है कि इनके डबल स्टैंडर्ड हैं।
सलमान, पहली शिकायत आई है किसी का भाई किसी के जान के सेट से। आपने जो एक्ट्रेसेस वहां काम करती हैं, जो हीरोइन है, उनको इंस्ट्रक्शन दी कि ज़रा डिसेंट कपड़े पहन के आने हैं, किसी की नेकलाइन डीप नहीं होनी चाहिए।
देखिए सर, यहाँ पर सब बैठे हैं, कितने डिसेंट तरीके से बैठे हैं।
जब आप एक डिसेंट पिक्चर बनाते हो तो सब जाके देखते हैं पूरे परिवार के साथ। आपने ये फिल्म देखी यहाँ पर किसी ने? सबने देखी? हम्म? जिस जिसने नहीं देखी इस शो के बाद ज़रा जाके देख लो।
लेकिन ये जो नियम आपने बनाए हैं डिसेंट ड्रेस के, ये सिर्फ लड़कियों के लिए हैं या आपके लिए भी हैं?
सर सर इसमें डबल स्टैंडर्ड नहीं है सर, कोई डबल स्टैंडर्ड नहीं है।
अरे आपकी शर्ट उतरने में एक मिनट लगता है।
<laughs> लेकिन एंड में उतरती है शर्ट सर। <laughs> आई थिंक ये जो एक बॉडीज़ हैं, औरतों की बॉडीज़ हैं, वो कई ज़्यादा प्रेशियस हैं, तो वो जितनी ढकी हुई होंगी मुझे लगता है कि बेटर होंगी।
सलमान, औरतों की बात ठीक है, लेकिन आपने तो सत्रह साल की उम्र में पहला ऐड किया था, उसमें ही शर्ट उतार दी थी।
सर उसमें तो स्विमिंग ट्रंक्स में था मैं सर, उस वक्त ठीक था सर। वो आजकल का माहौल थोड़ा सा एक, अम, एक ये लड़कियों का चक्कर नहीं है, ये लड़कों का चक्कर है। जिस हिसाब से लड़के लड़कियों को देखते हैं, you know, आपकी बहनें, आपकी बीवियों को, आपकी माओं को, वो, वो मुझे अच्छा नहीं लगता। तो I do not want them to go through this humiliation, specially on my set.
लेकिन अपनी शर्ट उतारना अच्छा लगता है।
सर मैं इसलिए शर्ट उतारता हूँ क्योंकि सर मैंने शर्ट उतारा था बागी, जिसमें मैं बिकिनी पहन के भागा था। स्टिल बेटर देन लंगोट। बिकिनी का ऊपर का तो था, लंगोट में बहुत शर्म आई मुझे कि जैसे मैं सेट के ऊपर पहुंचा तो हाय अल्लाह।
तो क्या सिखा रहे हैं आप नौजवानों को?
सर सब जानते हैं सर, लेकिन कभी-कभी इनकी नीयत ख़राब हो जाती है। तो वो कोशिश है कि हम, हम जब पिक्चर बनाएं तो हम उनको ये मौका ना दें कि ये आके हमारी हीरोइन को, हमारी औरतों को उस प्रकार से देखें।
आपको ओटीटी कंटेंट से भी बहुत प्रॉब्लम है आजकल,
सर मुझे तो बहुत प्रॉब्लम है सर। आई थिंक ओटीटी के ऊपर भी सेंसर होना चाहिए। और जैसे कि हमारा, हमारे दो पंचेस एक्स्ट्रा हो जाते हैं एक्शन में तो हम पर ए सर्टिफिकेट आ जाता है। यहाँ पर तो अलग ही किस्म का एक्शन चल रहा है और उसके ऊपर कोई ए ना बी ना सी सर्टिफिकेट कुछ नहीं।
तो सारी रेस्ट्रिक्शन ओटीटी के लिए, बिग बॉस के लिए कुछ नहीं।
सर बिग बॉस के लिए बहुत रिस्ट्रिक्शंस हैं सर। अगर हम आपको बिग बॉस दिखा दें।
ऐसी रेस्ट्रिक्शन है, आप कहते हैं आपने जुबैर खान को कहा कसम खुदा की तेरे को कुत्ता नहीं बना दिया तो मेरा नाम salman khan नहीं।
हाँ कहा था, कहा था, अच्छा हाँ ये कहा था, मैंने कहा था क्योंकि उन्होंने बहुत बदतमीज़ी की थी घर के अंदर। तो जिस जो मैंने कहा है, क्योंकि मैंने तो पूरा फुटेज देखा है, और फिर वो आगे करना शुरू कर दी उन्होंने।
और, अम,
पारस छाबड़ा को आपने कहा कि मैं अपनी पे आ जाऊं तुझे ठीक कर दूंगा, बाहर मिल।
हाँ, उन्होंने भी, वो पारस का इतना नहीं था, इतना नहीं था। कभी-कभी हम दूसरों की बातें भी सुन लेते हैं क्योंकि उन्होंने पूरा कंटेंट देखा है, फॉलो किया है, जो हमारे, अ, क्रिएटिव हेड्स हैं, कंटेंट वाले हैं, तो फिर वो मुझे बताते हैं कि ये ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था। उस वक्त you know, अ, थोड़ा सा पारा चढ़ जाता है, गुस्सा आ जाता है, अम, नाराज़ हो जाता है आदमी। और फिर जब खुद देखता हूँ मैं अपने आप को, तो मैं कहता इसकी क्या ज़रूरत थी, I shouldn't have reacted like this and I feel really bad. आजकल सोशल मीडिया पे कभी-कभी मैं आता हूँ, सो फिल्मों में ठीक है, फिल्मों में ठीक है क्योंकि वो रिटन डायलॉग, यहाँ तो मैं हूँ ना, so then I feel it was not required, it was not required. तो लेकिन जो कंटेंट जो, अ, वहाँ का है, अ, बिग बॉस के घर का कंटेंट है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा ही हो जाता है, बहुत ज़्यादा हो जाता है। एंड, um, अब उनको ब्लेम भी नहीं कर सकते, ना फ़ोन्स ना कोई, घर में 24/7 108 112 कैमरा उनके पीछे पड़े हैं, हर एंगल से दिखाई दे रहे हैं वो, तो it becomes very difficult for them, तो वो आपा अपना खो देते हैं।
सलमान, लोगों को लगता है कि ये जो बिग बॉस में गालियाँ, गुस्सा, मारपीट, ये सब इसलिए होता है कि शो को पॉपुलर बनाया जाए।
बस जी नहीं सर, आई थिंक इससे, अ, शो की पॉपुलैरिटी रुक जाती है। अब मुझे पता है कि मेरी माँ देखा करती थी show, not because I was hosting it, उससे पहले देखा करती थी शो, उन्होंने बीच में देखना बंद कर दिया because of this, because of false content, because of aggression. अब पिछले दो, अ, सीजन्स के अंदर शो इतना उड़ गया है क्योंकि वो सब इतना नहीं है जितना कि पहले हुआ करता था। आजकल रोमांस है, छोटे-मोटे झगड़े हैं, किचन के झगड़े हैं, you know, um, make believe झगड़े नहीं हैं। फिर अगर कोई मेक बिलीव करता है तो वो दिखाई भी देता है कि ये, um, क्या फुटेज के लिए कर रहा है, और ख़ुद अंदर घर के अंदर बोल देते हैं कि ये फुटेज के लिए कर ये कर रहा है।
तो हर शो के आखिर में आप कहते हैं कि अपने माँ बाप का ध्यान रखो, उनकी रेस्पेक्ट करो।
जी जी हाँ, वो एक मेरा है कि डोंट ट्रबल योर माता पिता एंड भारत माता, भारत माता की जय। So I say that all the time. ये वो मैं बिलीव करता हूँ, वो मैं बिलीव करता हूँ कि, और ये पर्सनल एक्सपीरियंस से आया है क्योंकि मैंने अपने माता पिता को काफ़ी तकलीफ़ दी है। अब ये तो अच्छी बात है कि मेरे फादर को हम टाइगर बुलाते हैं, रैम्बो बुलाते हैं, और माँ को गेब्रियल शॉकअप्स बुलाते हैं। वो झेल, उन्होंने झेल लिया हम पांचों को। लेकिन ऐसे बहुत सारे माता पिता हैं जो कि ये झेल नहीं पाएंगे, तो इसलिए बोलता हूँ। और आपने माता पिता को तकलीफ़ दी तो तकलीफ़ तो बेसिकली आप ही को हो रही है।
आप भी तो तकलीफ देते हैं, कितने साल से इंतज़ार कर रहे हैं कि घर में बहू आए।
<laughs> <laughs> अभी सर क्या बोलूं, वो तो प्लान था, प्लान था, बहू का नहीं था, बच्चे का था, लेकिन अब वो लॉ के हिसाब से वो तो हिंदुस्तान में हो नहीं सकता। तो अब देखेंगे सर क्या करें, क्या करें, ऐसे, ऐसे कश्मकश में।
आप दूसरों का एडवाइस देते हैं ना, आप, आपकी वो फेवरेट है शहनाज गिल।
हाँ। हाँ, मैंने उनको एडवाइस किया कि मूव ऑन, कि अभी वो सिड यू नो इस दुनिया में नहीं रहे। I am sure that he will also want Shehnaaz to move on, move on. ये नहीं कि उनकी शादी हो जाए, बच्चे हो जाए, अभी नहीं, बहुत टाइम है, but to get out that Sidnaaz, वो बहुत ही हैवी था उसके ऊपर और वो टूट रही थी बेचारी बच्ची। तो मैंने बोला कि मूव ऑन। इसका ये मतलब नहीं सर कि मैं bring it on, bring it on बोलूँगा अपने आप पर।
ये जो आपका मूव ऑन हो रहा है ना, एक से दूसरी, दूसरी से तीसरी, तीसरे से चौथी, ये तो चलता ही जा रहा है।
हाँ, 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 हाँ sir, unlucky in love sir. जब कोई ऐसा आएगी तो हो जाएगा सर। एक्चुअली सभी, सभी अच्छे थे, फॉल्ट मुझ में ही लाई करता है, क्योंकि जब एक जाती है तो फॉल्ट उनमें था, दूसरी जाती है तो फॉल्ट उनमें ही है, तीसरी जाती है तो फॉल्ट उन्हीं में है, चौथी में थोड़ा सा डाउट आता है कि फॉल्ट उनमें है या मुझमें है। पांचवी में भी सिक्सटी फोर्टी का, जब उससे ज़्यादा जब जाने लगती हैं तो वो कंफर्म कर जाती हैं कि फॉल्ट मेरा ही था, मेरा ही था। तो इसमें किसी का दोष नहीं है, ये बस मेरा ही दोष है। शायद एक, एक फियर कहो कि मैं शायद उनको वो ज़िंदगी, वो सुख ना दे पाऊँ जो कि उनके दिमाग में है। एंड I am sure कि सब अपनी अपनी जगह बहुत खुश हैं। जी
आप करण जौहर से भी पूछ रहे थे शादी क्यों नहीं की, वो तो दो दो बच्चों के बाप बन गए।
सर, वही मैं कोशिश कर रहा था सर, लेकिन वो लॉ शायद चेंज हो गया है, तो अब देखें सर। सर बच्चों का बड़ा शौक है सर मुझे, I love kids, लेकिन किड्स जब आते हैं तो माँ भी आती है सर। माँ उनके लिए बहुत अच्छी है सर, लेकिन हमारे घर में माँ ही माँ पड़ी है सर। हमारे पास पूरा ज़िला है, पूरा गांव है, वो उनका अच्छा ख्याल रख लेंगी, लेकिन उनकी माँ जो रियल माँ होगी वो मेरी पत्नी होगी सर, वो, वो थोड़ा सा, अब ये देखो कितने खुश हैं।
तो आजकल कौन है जान और किससे किया हुआ है कमिटमेंट?
सर सिर्फ भाई हूँ आजकल मैं, सिर्फ भाई हूँ। जिनको चाहता था कि वो जान बुलाएं, वो आजकल भाई बुला रही है मुझे, तो मैं क्या करूँ।
इसमें ताली मारने की कोई बात नहीं है, ये बड़ी दुख, दुखदायक बात है ये।
बट ये पूरी दुनिया के सामने सवाल है और कई साल से ये सवाल है कि salman khan की शादी कब होगी
सब जब ऊपर वाला चाहेगा सब। इसमें दो लोगों की ज़रूरत पड़ती है शादी में। तो पहले ऐसा था कि वो नहीं हो रहा था, you know, at every given point of time कभी मैंने हाँ किया तो किसी ने ना किया, कभी किसी ने हाँ किया तो मैंने ना किया। अब दोनों साइड से ही ना आ रहा है। जब दोनों साइड से हाँ आएगा तो हो जाएगी सर, हो जाएगी। लेकिन अभी इसमें वक्त है, 57 का तो हूँ मैं, टाइम है इसमें। मैं चाहता हूँ कि ये फर्स्ट एंड लास्ट हो मेरे लिए, एक होना चाहिए और वो ख़त्म, वैसे मतलब एक बीबी होना चाहिए बस।
और बच्चे कितने होने चाहिए?
सर बच्चे जितने हो सकते हैं वो होने चाहिए, ढेर सारे होने चाहिए सर, ढेर सारे होने चाहिए या क्योंकि अभी हो जाते हैं एक अगले पाँच छः साल के अंदर, तो I can still play with them for another twenty twenty five years. इसको बोलते हैं सर डेडिकेशन, कंसिस्टेंसी, परसिस्टेंस। ये छोड़ना नहीं चाहिए आपको। Any age, from the age of your teenager till my age, I'm still, you know, I do perhaps a lot of wrong things, but then I compensate that with a lot of right. जितना गलत करता हूँ, मैंने ये डिसाइड किया है कि उससे तीन गुना मैं अच्छा करूँगा।
अब देखिए, सोशल मीडिया पर बहुत सारे कमेंट आपकी शादी को लेकर होते हैं। एक इंसान ने बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल पूछा, उन्होंने कहा कि वो रहते हैं 170 फीट के घर में, अगर शादी की तो बहू को रखेंगे कहाँ?
एक सौ सत्तर स्क्वायर फीट नहीं, उससे थोड़ा बड़ा है सर, <laughs> उससे थोड़ा सा बड़ा है या, लेकिन इतना ही बड़ा नहीं है कि, अ, कपड़े और जूतों के लिए जगह हो। अम, तो बाकी तो अगर यही इतना ही जगह नहीं है तो फिर और किसको फिट करें उस घर के अंदर। बट वो जो लेफ्ट टर्न है और राइट टर्न है जहाँ पर मैं रहता हूँ, वो बचपन से लिया है। और मेरे वालिद साहब, मेरी माता, अम्मी ऊपर रहती हैं, तो मुझे ऐसा कभी वो शौक़ ही नहीं रहा कि एक पलेशियल घर में रहूँ, you know.
तो वो मुझे अच्छा लगता है छोटा सा घर। आपने घर देखा है?
मैंने घर देखा है, मुझे लगता है जितना बड़ा ये सेट है उतना बड़ा आपका पूरा घर है।
नहीं सर, ये तो बहुत बड़ा है सर, ये तो बहुत बड़ा है।
<laughs>
ये ये हो गया अपना लिविंग रूम, ये हाँ करेक्ट है, जिम उधर। ये
तो कुल मिला के आपका शादी करने का कोई इरादा लगता नहीं ये सब देख के?
सर इतना प्रेशर आ गया मुझ पर कि आजकल मेरे मदर और फादर भी मुझे ऐसे देखते हैं, तो थोड़ा थोड़ा प्रेशर आ रहा है। बट जब वो होगी तब होगी। अब यहाँ पर आप सब शादी करके कितने खुश हैं, कितने खुश हैं, कितने खुश हैं। इतनी खुशी मुझे नहीं चाहिए। तो इन्हीं से ही पूछ लो ना सर, हाँ, कि who would like to see me married, which man would, हाँ, टॉर्चर करने के लिए कि जो हम सह रहे हैं वो आप भी सहो, वो वो गलत बात है।
दुनिया भर। अच्छा, आप लोग ताली बजा के बताइए और हाथ उठा के बताइए कितने लोग चाहते हैं कि salman khan जल्दी से जल्दी शादी कर लें।
हाँ, मतलब कि मैं भी आपकी ज़िंदगी में आ जाऊं, जैसे आप टॉर्चर हो रहे हैं आप सब, हाँ, मैं भी टॉर्चर हूँ। वो देखो, वो सच्चा आदमी है, देखो सब बोल रहे हैं, ये देखो करेक्ट। मतलब कि आप इतने नाखुश हो अपने लाइफ में, ये तो पत्नी बीवी वहाँ पर बगल में बैठी है और इतना कॉन्फिडेंस है आदमी में कि मत करना, मेरा हाल देख लो, मेरे बाल चले गए।
तो हमारी दुआ है सलमान कि जल्दी से शादी हो जाए, नहीं भी हो तो भी आपको हम उतना ही प्यार करेंगे।
जी सर, शुक्रिया सर। आपका मतलब हमारी बद्दुआ है कि आपकी जल्दी से शादी हो जाए।
तो एक ब्रेक के लिए रुक जाते हैं और ब्रेक के बाद आपकी अदालत में salman khan पर इल्जाम और तो सवाल आपका एक और।
Of course sir, of course.
करण अर्जुन के सेट पे आपने शाहरुख खान को गोली मार दी थी,
अरे नहीं सर, नहीं सर, वो मत बोलो। अरे वो तो
लोगों को लगा कि शाहरुख खान तो गए।
हाँ, वो एक वो एक किस्सा था, लेकिन ये आपको किसने बताया?
वेलकम बैक आपकी अदालत में आज हम मुकदमा चला रहे हैं दुबई के इस खास माहौल में सुपरस्टार salman khan पर। आपकी अदालत में अगला इल्जाम।
आपकी अदालत में सुपरस्टार salman khan पर इल्जाम है कि शरारत करने में ये सबसे आगे रहते हैं।
सलमान, जितने डायरेक्टर्स के साथ आप काम करते हैं सब कहते हैं कि सलमान 12 बजे क्या करेंगे या 2 बजे क्या करेंगे, 4 बजे क्या करेंगे, क्या शरारत करेंगे, किसी को कुछ पता नहीं होता।
सर ये झूठ है सर, बारह बजे का तो डेफिनेटली झूठ है, क्योंकि बारह बजे मैं सेट पर पहुंचता ही नहीं। तो जो भी शरारत, जो भी शरारत की है मैंने, वो घर पे की है, वो सेट भी नहीं हुई है कभी। तो वो मेरा टाइम है। आ, मैं तो आपको मेरी, मैं आपको मेरा रूटीन बता देता हूँ। मैं आ, उठ जाता हूँ करीबन साढ़े पाँच छः बजे। फिर उठते उठते मैं सिक्स थर्टी सेवन तक मैं उठ जाता हूँ, कॉफ़ी पीता हूँ, उसके बाद कार्डियो करता हूँ, वर्कआउट करता हूँ, फिर ऊपर जाता हूँ, मम डैड के साथ थोड़ा सा वक्त गुजारता हूँ और फिर एक और कॉफ़ी हो जाती है। और अभी तो साइकिल वाइकिल नहीं करता मैं, तो पहले तो फिर वहाँ से सेट पहुँचता हूँ। सेट पहुँचने के बाद वहाँ पे सीन वीन डिस्कस होता है और फिर वहाँ से काम शुरू होता है। फिर जब तक कि पैकअप नहीं बोले director, I am there on set. ना मैं वैन में बैठता हूँ, ना मैं एसी में बैठता हूँ, जहाँ पर सेट है मैं वहीं पर बैठता हूँ थ्रू आउट जब तक कि पैकअप नहीं हो। पैकअप होने के बाद देन आई कम. अब कभी एक बजे होता है रात को पैकअप, तो कभी शाम को छः बजे, सात बजे, whatever time. If it's early, then I come back and I do some cardio or workout, spend some time with the family. Then I have my time and I go to sleep at about two thirty-three. And then again, I wake up about five, five, five thirty. So I sleep only about two and a half, three hours. That's it. तो हाँ, एक ये होता है मेरे साथ कि लंच ब्रेक के बाद करीबन साढ़े तीन चार बजे I go on the set. Shot ready? Ready sir, taking. So this is something that I go through. And once that happens with me, फिर मैं ठीक हूँ। फिर वापस से नींद आती है। ढाई तीन जी।
मैं आपको एक दो एग्जांपल्स देता हूँ। अ, सुल्तान के डायरेक्टर अली अब्बास ज़फ़र, उन्होंने कहा कि,
सर उनका तो नाम ही मत लो सर मेरे सामने, नाम ही मत लो। उन्होंने मुझे लंगोट पहनाया है।
और वो कह रहे थे कि लंगोट पहनने में काफ़ी तकलीफ हुई आपको।
अरे सर नहीं सर, मैं रो दिया, मैं रो दिया। अब वो उनका कॉन्सेप्ट था, तो जब वो क्या, जब वो सीन सुनाया गया, फिल्म सुनाई गई, तो बोला क्या लंगोट पहना पहनना पड़ेगा, तो हाँ, पहन लेंगे लंगोट। जब वो एक्चुअली हकीकत में लंगोट आया मेरे पास, तो ऐसे इसको कैसे पहनूं मैं? एंड पाँच हज़ार का crowd, junior artist, you know, औरतें, और वो जूनियर आर्टिस्ट जिन जिनके साथ मैं ने मैंने प्यार किया से काम किया है, you know, तो वो सब और मैं पहन लिया मैंने और फिर वैनिटी में बैठा रहा, हिम्मत नहीं हो रही, बाहर निकलूँ बाहर निकलूँ बाहर निकलूँ। मैंने बोला चलो यार निकल ही जाए, तो मैंने सरोंग पहन लिया, एक लुंगी टाइप का। वहाँ से बाहर निकला और वो अखाड़े में आया मैं, एंड सबको पता था कि लंगोट है, तो वहाँ से वो शुरू हो गया औरतों और जो जित, जितने भी जूनियर आर्टिस्ट हैं, मर्द वगैरह, निकाल दो भाई, निकाल दो, निकाल दो। <laughs> अरे यार मैंने तो कसम से मैं बोला यार, और सीटियाँ बज रही हैं और कैमरा फ़ोन्स बाहर आ गए। और <laughs> तब फिर मैंने अली को बोला कि ये मुझसे नहीं होगा, और मैं वापस चला गया वैन के अंदर। फिर एकदम करेज, एकदम ताकतवर बन के वापस से निकला। अब जब जैसे मैंने वो लंग, वो जो लुंगी खोली है और वहाँ से जो रिएक्शन आया है, थोड़ा सा, हाँ नहीं करेक्ट बात है, इसलिए वो पहन पहना मैंने, और वो कोई एक्सपोज करने के लिए नहीं था, इंटेंशन बिल्कुल वैसा नहीं था, वो बॉडी दिखाने के लिए नहीं था, वो एक पहलवान जो है you know वो कैरेक्टर दर्शाने के लिए था।
अब पहलवान लंगोट नहीं पहनेगा तो क्या पहनेगा?
And I think that turned out pretty okay.
सुल्तान की शूटिंग के दौरान जो एक स्कूटर था आपके पास में, वो स्कूटर लेके आप गायब हुए, गांव में चले गए।
हाँ सर, शॉर्ट में टाइम लग रहा था और हम लोग I think UP में शूटिंग कर रहे थे, मोरना में कर रहे थे, जो कि दिल्ली से करीबन ढाई तीन घंटे दूर है। तो टाइम लग रहा था, वो I think वो जो ट्रैक्टर उठाने का वो शॉट था वो था, तो वो सेटिंग में तो ऐसे चलो एक राउंड पे निकल गया। चलते चलते जगह इतनी खूबसूरत है, तो मैं चलते ही गया, चलते ही गया, चलते ही गया। फिर मैंने देखा कि रास्ते में कि कुछ बच्चे you know bags लिए, बक्से लिए, भारी भारी बक्से, छोटे छोटे बच्चे वो स्कूल की तरफ जा रहे हैं। तो मैंने फिर वो स्कूटर घुमाई, सबको बिठाया, और जहाँ पर उनका स्कूल था, वो जहाँ पर हमारी शूटिंग हो रही थी वहाँ से थोड़ा ही सी आगे था, तो मैंने टाटा करके उनको छोड़ दिया। फिर अली को वो अच्छा लगा, तो अली ने फिल्म में भी शायद वो वो डाला है कि मैं बच्चों को स्कूल छोड़ रहा हूँ, वो था। उसमें कोई शरारत नहीं थी, सब बोर हो रहा था।
चलिए मैं मान लेता हूँ ये शरारत नहीं थी, लेकिन करण अर्जुन के सेट पे आपने शाहरुख खान को गोली मार दी थी।
अरे नहीं सर, नहीं सर, वो मत बोलो। अरे वो तो
लोगों को लगा कि शाहरुख खान तो गए।
हाँ, वो एक वो एक किस्सा था, लेकिन ये आपको किसने बताया? <laughs> शाहरुख ने।
अब छोड़िए किसने बताया, लेकिन आपने बंदूक तो चलाई थी।
जी सर, तो शूटिंग में ब्लैंक गन्स होते हैं, हुँ? तो तो मैंने हमारे एक्शन डायरेक्टर भीकू वर्मा, उनसे ब्लैंक गन मंगवा ली, और वहाँ पे एक पार्टी चल रही थी, तो राजस्थानी फोक डांसर्स सब वहाँ पर थे।
तो कुछ देर के बाद मैं बोला शाहरुख मैं तुझे डांस के लिए बुलाऊंगा, तो आ जा, तू तू मना करना, फिर मैं वापस से बुलाऊंगा, तो एक थोड़ा सा स्कफल होगा हम दोनों के बीच में, और ये ब्लैंक गन है, मैं तुझको दूर से मैं तुझको गोली मार दूंगा, हाँ, और तू गिर जाना। अब ये पूरा इनैक्ट हुआ, शाहरुख आजा डांस करते हैं यार, all these Rajasthani dancers are come, they're performing for us, we'll also dance, हम भी डांस करते हैं। इसने नहीं, मेरा मूड नहीं, मैं थका हुआ, ऐसा आ जा यार, कर ले थोड़ा सा। My brother Sohail, Sohail is also there. तो ऐसे पाँच मिनट बाद ऐसे आना यार शाहरुख यार, ये सब तेरे को बोला ना नहीं आने का मेरे को, मैं थका हुआ हूँ। ऐसे इतना यार, इतना क्या है तेरा यार, हम्म, ऐसा आ जा। मैं हाथ उठाया, उसने मेरा हाथ झटक दिया, मेरे को धक्का मारा, मैंने उसको धक्का मारा और एक तू तो मैंने मैं मैं हुई और मैंने बंदूक निकाल के उसको गोली मारी। शाहरुख ने एक समरसॉल्ट लेके शाहरुख गिर गया। अब जितने जितने लोग वहाँ पर थे, आई थिंक हनी आंटी, जावेद साहब की मिसेस हनी आंटी, हरी हनी ईरानी, वो थी वहाँ पर। तो उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि मैं तो इसे बचपन से जानती हूँ, ये ऐसा लड़का नहीं है, पता नहीं क्या हो गया। फिर एक निशी प्रेम करके जर्नलिस्ट हुआ करती थी वहाँ पर, इसे I have always known this boy to be like this. फिर एक प्रवीण भाई शाह जो टाइम वीडियो के जो टाइम वीडियो के मालिक थे, उन्होंने कहा बापू ये तो इस कारण में अपन भी फंस जाएंगे, यहाँ से निकल लो। <laughs> अच्छा वो पाँच दस मिनट हो गया, मैं एकदम आंखें लिए एकदम गुस्से के अंदर, कोई नहीं उठेगा, सब बैठे रहो यहाँ पर, सबको मार दूंगा एकदम जोन के अंदर। सब राकेश जी एकदम हाथ कांपने लगे राकेश जी के, ऐसा कोई नहीं उठेगा, बोला ना ऐसा शाहरुख उठ उठ। अब शाहरुख, हम सब इतने थके हुए थे कि हम शूटिंग सुबह छः बजे स्टार्ट किया करते थे और धूप के अंदर राजस्थान, आई थिंक ये बात थी सामोद की, तो हम लोग वहाँ पर, तो वो शाहरुख जो वो लेटा, शाहरुख सो गया। अब मैं शाहरुख को उठाऊं, उठ क्या ड्रामा कर रहा है, उठ क्या ड्रामा। अब वो शाहरुख उठे नहीं। अब सोहेल पैनिक, भीखुदा पैनिक, अब मैं बंदूक चेक करूं <laughs> तो सडनली ऐसा पठान जिंदा है। <laughs> तब फिर तब फिर मैंने तीन चार और फायर कर दिया, फिर सब हंसने लगे, इसे क्या यार क्या करते हो तुम लोग। फिर सोहेल इन्वॉल्व था और भीखू दास के इन्वॉल्व थे। फिर मैं हनी आंटी को गया, हग किया, ऐसे निशी प्रेम का ऐसे सो यू ऑलवेज नोन. <laughs> एक वो बापू प्रवीण भाई शाह जो कि बहुत ही उस वक्त एक पावरफुल <laughs> एक आदमी थे, ऐसे क्या बापू इतने पावरफुल होने के बाद, जी हाँ सर, नहीं वो क्योंकि देखिए sir, I think the the best performers in the industry is Shahrukh and
नहीं, उस वक्त तो वाकई में वो लोग डर गए थे थोड़ी देर के लिए।
नहीं, बोलने की ज़रूरत नहीं, हाँ, बोलने की ज़रूरत नहीं। तो वो परफॉर्मेंस, जैसे कि करण अर्जुन का जो परफॉर्मेंस था ऑन स्क्रीन, उससे बेटर ये था, मच बेटर ये था कि सब उसके अंदर कन्विंस हो गए, भागने की you know कोशिश में थे। So it was, it was a good experience
बात आपकी शरारतों की कर रहे थे, संजय दत्त के साथ बहुत शरारत होती थी
सर. लेकिन वो जो संजू के साथ शरारत शरारतें हुई, मैं बहुत सारी हुई हैं, लेकिन वो बयां नहीं कर सकता मैं यहाँ पर। वो अलग ही
एक बार तो बहुत भड़क गया था आपके ऊपर।
सर। वो, वो हमारा एक वो है, वो मेरे बड़े भाई हैं, वो मुझ पर हमेशा भड़कते हैं सर, और वो ठीक ही है। और लेकिन मोहब्बत भी हम एक दूसरे से उतनी ही करते हैं। अब जब जब वो ऐसा कोई सुनता है मेरे बारे में तो पहला फ़ोन उनका आता है, फिर जब जब मैं उनके बारे में सुनता हूँ तो मैं उनको फ़ोन कर लेता हूँ। हाल ही में वो एक बहुत ही एक बुरे टाइम वक्त से गुजरे हैं और बस हमारी ये दुआएं और he is come, he is come out of it, और अल्लाह उनको लंबी उम्र।
मुझे वो किस्सा मालूम है कि जब आपने उन्हें एक कार दी थी।
मैंने दिल तुझको दिया एक फिल्म थी और इन्होंने Sohail was directing it and Sohail was also acting in it. तो सोहेल ने संजू से कहा कि प्लीज़ बाबा, एक ये गेस्ट अपीयरेंस है, ये कैरेक्टर है, ऑफ कोर्स नरेट करने की ज़रूरत नहीं, हाँ मैं करूँगा। तो पिक्चर कंप्लीट हो गई और जैसे कंप्लीट हुई एक दिन संजू आए मेरे घर पे, वी वर पार्टी चल रही थी, तो उसी वक्त एक मेरे पास एक गाड़ी आई, एम फाइव ब्रांड न्यू, और बाहर मैंने बोला कि डोंट शूट मी, तो रास्ते पे बाहर पार्क थी, वो निकाल जस्ट वो ट्रक से अनलोड किया, वो ट्रक चला गया और गाड़ी रास्ते पे पार्क थी। तो मैं संजू को बाहर लेके गया, बोला बाबा this is the first piece in the country and I want you to have it. Is it thanks भाईजान, और चाबी फेंक दिया समुंदर में। और वो गाड़ियाँ एक चाबी के साथ आती हैं, बैंड स्टैंड के बीच रास्ते पर वो गाड़ी पार्क है हमारे गेट के सामने, ना कोई बाहर जाए ना कोई अंदर जाए। समुंदर के अंदर हाई टाइड में उन्होंने चाबी फेंक दी। चार दिन लगे हैं हमें वो चाबी को ढूंढ निकालने में।
This you are trying to pay me for this. Hmm? So that is the connect that we have. ये संजू ने भी बहुत मुझे, अ, शादी के लिए कन्विंस करने की कोशिश की है कि भाईजान you should get married now, या you don't know, या इट्स अमेजिंग भाईजान, when you come back home you're tired, you're tired, you come back home, your wife will ask you how was your day. Your wife will ask you how was your day. Did anyone irritate you? Did you have fun? You're tired. Hmm. I'll get you some water. You'll have a drink. You should get married, ya bhai. All this thing now, bachelorhood, is all bakwas, bullshit. Seriously, bhaijan. Arey, wait, yaar. Ha! So, मुझे कन्विंस कर देते शादी करने। एक दिन मुझे उनका फोन आया, भाईजान I am getting married. I said, really? When? I said, what, Baba, again you're getting married? I said, what? Don't. He said, Bhaijaan, I'm in the third para. तीसरे फेरे से मुझे फोन कर। Getting married. There is only one person. वो एक डाई बना के ऊपर वाले ने तोड़ दिया। Yes, something else only that man is, something else only. I love him.
Sanju से तो बहुत आपकी दोस्ती रही है।
जी सर।
आमिर खान का भी मैंने किस्सा सुना, न्यूयॉर्क में आप और आमिर खान परफॉर्म कर रहे थे और डांडिया से एक लड़की के सिर पर चोट लगी।
हाँ, तो हम लोग को सॉफ्ट टॉयज वगैरह फेंका करते थे ना, इनके हाथ से डांडिया छूट गया ऑडियंस में करते करते, हाँ, और सीधा के एक लड़की के माथे पे लगा और खून निकलना शुरू हुआ। लेकिन आमिर खान का एक बहुत अच्छा, आमिर खान के बहुत अच्छे अच्छे किस्से जो मैं सुना नहीं चाहूँगा। नहीं, हम एक शो कर रहे थे जुम्मा चुम्मा, और जुम्मा जुम्मा चुम्मा में मैं तो वो लेदर जैकेट मैंने प्यार किया का जीन्स पहन के मैं चला गया। अब इनको उनका कुछ एक्ट था तो उन्होंने, आ, पहले एक पठानी पहनी थी, फिर पठानी उतारेंगे, फिर उसके नीचे कुछ और पहना है वो उतारेंगे, उसके नीचे कुछ और पहना वो उतारेंगे। अच्छा आमिर, ये सब में टाइम लगेगा यार, और तूने अपने आप को सिर्फ बीस बीस सेकंड दिया है। आमिर चले गए। एक आया उनका, तो उन्होंने अपना आए जैकेट उतारे शेरवानी का, और उन्होंने अपना पहन लिया पठानी, और वो पठानी का नाड़ा ही नहीं बन रहा, जल्दी स्टेज पे जाना, तो वो गिर गया। फिर जब वापस चले गए निकालने के लिए, तो जूते में से वो पायता निकल ही नहीं रहा है, तो वो एक्ट चला गया। और मुझे आमिर देख रहा वहाँ से।
इसकी मनहूस ज़बान है। <laughs> But we've had a great time. हम लोग साउथ अफ्रीका के अंदर शो, अब इनफैक्ट आमिर और मैं हाल ही में, मतलब कि तीन चार दिन पहले ये बात कर रहे थे कि वो साउथ अफ्रीका के, के शो में थे, हमारे दो प्रोमोटर्स थे, गोरा भाई छोटा भाई, साउथ अफ्रीका में डर्बन के अंदर शो था। तो एक दिन बारिश गिर गई, दूसरी दिन बारिश गिर गई, यू नो। तो उन्होंने बोला कि यू नो जो एक तबका है जो can not afford to come and see this, हाँ let's do a charity show for them. तो हम लोग चले गए शो के अंदर, शो में चले गए। तो मी ग्राउंड पे था, फुल ऑन भीड़, मतलब कि पूरा पैक्ड ग्राउंड था। तो हम पीछे से एंट्री मारी हमने, तो अब <clears throat> बातचीत, एक बैंटर चल रहा है लोगों के साथ, और मैंने तो <clears throat> वहाँ से सिंग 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 सिंग, तो आमिर ने अनाउंस कर दिया कि if you want to you know someone to sing, Salman is a great singer, Salman will sing. और मैंने बोला कि यार तो पागल है क्या, इतने सारे लोगों के सामने ये मैंने नो नो सिंग सलमान सलमान सलमान। तो मैंने बोला कि यहाँ पे तो फंस गया मैं। तो मैंने जो, जो सिंगर था उनका, मैंने उसको बोला कि you, do you know this song जिए तो, इसे या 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 नो दिस सॉन्ग जिए तो जिए कैसे। तो ऐसे go behind the wings and start singing. तो I said okay, your request, Aamir's request, I'll sing. I said, do you know जिए तो जिए to the musicians? Yeah. उन्होंने बजाना शुरू किया और मैं वहाँ से वो गा रहा है जिए तो जिए कैसे, वो गा रहा है, मैं यहाँ पे लिप सिंक कर रहा हूँ, only lip sync the song. And Aamir मेरे को ऐसा देख रहा है, ये कितना बढ़िया गाता है यार ये, मैं तो, मैं तो इसको फंसाने के चक्कर में था, ये इतना बढ़िया गाता है। मैंने गाना गाया फुल लिप सिंक में, मैं गया उसको थैंक यू बोला, हम्म, मैं बोला ना Aamir Khan is going to go to sing to you, Aamir Khan is going to sing to you. Aamir बोला, तो फिर आमिर स्टार्ट हुए, ऐसे ऐसे सिंपल गाना है, पापा कहते हैं इस, हाँ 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 लगा दो, आता है आता है। उन्होंने लगाया, आमिर ने स्टार्ट, पापा कहते यहाँ से स्टार्ट किया और आमिर मुझे देखते, then I joined in Aamir and then उसको, उसको फिर हम दोनों ने गाया। Uh, we've had, I've, I've been fortunate that I worked with great guys, great producers, great directors, um, बहुत सारे artists, you know, heroes, heroines, you know, और ज़्यादा करके सबके साथ बनी है, और एक आध के साथ जो नहीं बनी वो तो नहीं बनी, उनके साथ पिक्चर भी नहीं। But if there is something that I've always believed कि अगर कोई बहुत अच्छी चीज़ आ रही है आपकी script and you don't get along with that person whoever is going to be with you, you cannot throw that person out. आप उसको, उसको पिक्चर से मत निकालो, आप खुद बैक आउट हो जाओ, खुद बैक आउट हो जाओ। नेवर टेक समबडीज, um, रोजी रोटी अवे। आप खुद बैक आउट हो जाओ। अगर इतनी अच्छी लग रही है आपको कि you do not want to back out of it, then you make sure that everything is okay between you guys, whoever you don't like.
Salman, इसमें कोई शक नहीं कि आपने बहुत काम किया है, बहुत अच्छे रोल किए हैं, लोगों ने प्यार किया है, लेकिन जब बात आती है अवार्ड की तो उसमें आप पीछे रह जाते हैं और ये पहली फिल्म से ये सिलसिला शुरू हुआ।
मुझे, मुझे शौक नहीं है और ये मेरा पर्सनल, पर्सनल व्यू है। I have no problem people going for award functions. मैं तो चाहता है, मैं तो चाहता हूँ कि जाए अवार्ड लेने, लेने जाएं आप सबके सब। जो आप अवार्ड लेने जाओगे तभी तो मैं परफॉर्म कर सकूँगा, मैं होस्ट कर सकूँगा। अगर हर एक ही थिंकिंग मेरी तरह हो गई कि हमें अवार्ड नहीं चाहिए, तो भाई मेरे परफॉर्मेंसेस का और मेरे <laughs> मेरे होस्टिंग का क्या होगा?
कहाँ होंगे?
तो मेरी तो दरख्वास्त है कि सब बहुत अच्छा काम करें और सब इन अवार्ड फंक्शन में पहुंच जाए और इन अवार्ड्स फंक्शन को बहुत बड़ा बनाएं और, अ, मुझे वहाँ पर होस्ट करते हुए, परफॉर्म करते हुए देखें। <laughs>
आप चाहते हैं कि अवार्ड फंक्शन होते रहें, आप होस्ट करते रहें।
मैं तो चाहता हूँ कि सर आप भी अवार्ड फंक्शन करें, सभी करें। एटलीस्ट आप जब करोगे, आप जब करोगे तो इंडस्ट्री का हर एक, हर एक आदमी होगा वहाँ पर, हर एक director, producer, actor, heroine, star, हर एक स्टार होगा आपके अवार्ड फंक्शन के अंदर, क्योंकि पूरी industry loves you, loves you, loves you.
तो मुझे लगता है एक ब्रेक लेने का वक्त आ गया है।
हाँ, नहीं सर, अब थोड़ा सा आप शाय हैं। And I love you.
Thank you Salman.
और ये वापस से बोलूँ आई लव यू, क्योंकि बहुत अरसा हो गया मुझे आई लव यू बोले हुए। <laughs> यहाँ पे बोल सकता हूँ आई लव यू।
तो जब ऑटोबायोग्राफी लिखेंगे तो सारी लव स्टोरीज आ जाएंगी उसमें।
सर कब्र में लेके जाऊंगा।
एक और ब्रेक के रुकते हैं और ब्रेक के बाद आपकी अदालत में salman khan पर इल्जामात और सवालात का एक और। सलमान आजकल सुना है बहुत परेशान है, फाइव प्लस सिक्योरिटी है, हर समय पुलिस साथ में रहती है, अब कोई हरकत नहीं कर सकते।
सर, इनसिक्योरिटी से बेटर सिक्योरिटी है।
वेलकम बैक. आपकी अदालत में आज हमारे मेहमान हैं सुपरस्टार salman khan. आपकी अदालत में अगला इल्जाम।
आपकी अदालत में सुपरस्टार salman khan पर इल्जाम है कि ये लापरवाही करते हैं।
सलमान आजकल सुना है बहुत परेशान है, फाइव प्लस सिक्योरिटी है, हर समय पुलिस साथ में रहती है, पहले साइकिल लेके निकल जाते थे, अब कोई हरकत नहीं कर सकते।
सर, इनसिक्योरिटी से बेटर सिक्योरिटी है। है अब वो, हाँ सर, सिक्योरिटी है। और, um, अब
तो ऐसा तो नहीं कि जो जंगल का शेर था पिंजरे में बंद है।
<laughs> हाँ सर, वो अब वो साइकिल चलाना रास्ते पे, अकेले कहीं पर भी जाना, वो नहीं हो पाता। और उससे भी थोड़ा सा मेरे को एक प्रॉब्लम है कि, अम, जब ट्रैफिक में होते हैं तो इतनी सारी सिक्योरिटी, गाड़ियाँ, you know, um, inconvenience to other people, तो उनके लुक भी आते हैं कि अच्छा बेटा स्टार बन गया, हम्म? तो वो एक लुक भी आता है, इनकन्वीनियंस भी होती है लोगों को, अ, बेचारे फैंस, यू नो, um, कुछ थ्रेट्स वगैरह हैं, तो that is the reason why the security is there. और वो
सलमान, ये थ्रेट तो सीरियस है, जो थ्रेट आपको है देश के अंदर से भी है, देश के बाहर से भी है, और मैंने उसको एग्जामिन किया है।
जी सर, जी
ये जो सिक्योरिटी आपको मिली है इसलिए मिली है क्योंकि ये वाकई में एक सीरियस थ्रेट है, लेकिन आप उसको सीरियसली नहीं लेते।
सर, जो जो मुझे कहा गया है करने के लिए मैं वो हर चीज़ कर रहा हूँ सर। अब I know कि हमारी पिक्चर किसी के भाई किसी की जान में वो एक डायलॉग ही है that that they have to be lucky hundred times, I have to be lucky once, तो वो तो है ही। So I have got to be very careful, very careful, एंड,
लेकिन आप शूटिंग भी कर रहे हैं, अवार्ड्स फंक्शन में भी जा रहे हैं, ईद की पार्टी भी कर रहे हैं, इफ्तार में भी जा रहे हैं।
सर वो पूरे सिक्योरिटी के साथ जा रहा हूँ सर मैं, um, पूरे सिक्योरिटी के साथ। अब जैसे यहाँ पर हूँ तो यहाँ पर तो किसी की किसी चीज़ की ज़रूरत भी नहीं है, you know, सो यहाँ पर टोटली सेफ है। इंडिया के अंदर थोड़ा सा है, है problem, but I been I know कि जो होने वाला है वो तो होके ही रहेगा, आप कुछ भी कोशिश कर लो। And I believe that is there. खलास। अब ये नहीं कि ये ही इज़ there करके मैं एकदम खुला बाहर निकलना शुरू कर दूँ, <laughs> ये नहीं है।
अब पहले तो लोग देखते थे एक शेरा आपके साथ में, उससे आपका काम चल जाता था।
<laughs> अब बहुत सारे शेराज आ गए मेरे पास, <laughs> बहुत सारे आ गए, इतनी सारी बंदूकें चल रही साथ में कि खुद डर लगता है आजकल। <laughs> और सब चलते तो यूं पॉइंटेड है, <laughs> आगे पीछे आगे पीछे।
लेकिन सलमान, ये जो
एंड then वो सर वो एक लुक भी आता है ना कि अच्छा वाह ये, और फिर the guys will understand, can not go anywhere. जैसे, जैसे when we see a minister मंत्री ना, वाह, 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 you just give him that look ना, ये लो, हाँ, वो आजकल लुक मुझ पे पड़ रहा है। So I've told them कि वो सायरन वायरन का कोई साउंड नहीं चाहिए, drive at a very slow pace, क्योंकि हमेशा अगर ऐसे फास्ट पेस के अंदर वो पायलट गाड़ी निकल जाती है सर, जिस गाड़ी में अपन बैठे हैं ना, अपन निकलते हैं, वो जिसका थ्रेट है वो तो कुछ करेगा नहीं, हाँ, अप, अपन ही अपना काम कर देंगे। So I tell them to drive very carefully.
लेकिन ये जो थ्रेट है, इसके पीछे 20 साल पुरानी कहानी है, ब्लैक बक के केस की कहानी है।
सर मुझे नहीं पता सर ये क्या है, I don't, I seriously don't know, I seriously don't know. हमारे जुडिशियल सिस्टम है सर, वो, वो बड़ी काबिल है, वो डिसाइड करेगा, हमारे जज साहब डिसाइड करेंगे, जो भी डिसीजन आएगा वो हम वो take it on sir, bring it on, bring it on.
मैं आपकी इस, इस बात की रिस्पेक्ट करता हूँ कि मामला अदालत के सामने है और अदालत डिसाइड करे, और हमें यकीन है कि आप छूटेंगे, आपकी अदालत से नहीं छूटेंगे, उस अदालत से भी छूटेंगे।
जी। <laughs>
लेकिन सलमान खान में कुछ ऐसा मैग्नेट है, फिल्म इंडस्ट्री में कुछ भी बात होती है, कोई बदनामी, किसी आदमी की मौत हो जाए तो इल्ज़ाम सलमान पर लगता है कि सलमान ने इंडस्ट्री से निकाल दिया, काम नहीं करने दिया, इसलिए वो गया।
सर मैं खुद इंडस्ट्री से नहीं जुड़ा हूँ, मेरे खुद इंडस्ट्री में जिनके साथ काम करता हूँ उन्हीं के साथ मैं you know शूटिंग्स के ऊपर बातें करता हूँ, घर पे आता हूँ और बस मैं हूँ और मेरी फैमिली है। तो ये नहीं कि मैं इंडस्ट्री के एकदम स्ट्रेट आउट, मतलब कि रोज़ पार्टियाँ हो रही हैं, रोज़ गेट टुगेदर्स हो रहे हैं और इंडस्ट्री के बहुत सारे लोग मेरे फ्रेंड्स हैं जो कि बचपन के दोस्त हैं वो हैं, जो कि सीनियर्स हैं वो हैं, बट ये ऐसा कुछ नहीं है
पर इम्प्रेशन तो ये है कि अगर फिल्म इंडस्ट्री में काम करना है तो सलमान को सेट कर लो।
सर। मैं अपने आप को खुद सेट नहीं कर पा रहा हूँ सर। <laughs> इतने सालों के बाद तो आदि चोपड़ा ने काम करना शुरू किया, अब करण जौहर का फ़ोन आया कि एक फिल्म है, तो these are the big producer directors, तो they also I mean want to work with me, I also want to work with them. ये अभी हाल ही में शुरू हुआ है एक आठ दस साल पहले, बट इसके पहले तो मुझे तो कोई टच ही नहीं करता था। तो इसलिए जो जो मेरे जो पहले के प्रोड्यूसर्स हैं, जैसे कि बबी केंट हैं, जिन्होंने कुर्बान बनाई मेरे साथ, शादी करके फंस गई फंस गया वो बनाई मेरे साथ, फिर तीन चार पिक्चर और बनाई, फिर जैसे मिस्टर श्याम बजाज हैं, वो ये अभी तक मेरे दोस्त हैं, क्योंकि मुझे पता है कि जब नीचे जाने का टाइम आएगा ना, यही लोग मेरे साथ खड़े रहेंगे।
लेकिन इम्प्रेशन तो ये है कि अगर सलमान किसी से नाराज़ हो जाएं तो उसका इंडस्ट्री में टिकना मुश्किल है।
नहीं सर, नहीं सर, वो दैट नाराज़गी वाला मेरी क्वालिटी नहीं सर, क्वालिटी नहीं। You know people drink and they get कि मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। If I have a drink, I say let go, let go. I don't have that that vindictive bone in my body. I don't have that at all. कि मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। That I will never, I will never ever forgive you. <laughs> So वो मेरे में है नहीं, वो आ जाता है कभी कभी, कह रहा अच्छा, and then I said, what यार, life is too long for this animosity. Go. This is, this is, this was that journey. This is it. This is meant to be. Now, where are you going to do Mata Phodi on somebody, you know? I, I don't.
नहीं, आपकी बात सही है। पिछले दिनों में हमने देखा पठान हिट कराने में सलमान खान का बहुत,
अरे बिल्कुल नहीं सर, बिल्कुल नहीं सर। ये क्रेडिट शाहरुख खान से कोई छीन नहीं सकता, आदि चोपड़ा से कोई छीन नहीं सकता, बिल्कुल ही नहीं, बिल्कुल ही नहीं। शाहरुख ने बहुत अच्छा काम किया है। ये सब फैंस शाहरुख की फिल्म देखने के लिए तरस गए थे और एक राइट टाइम, राइट मौके पर राइट फिल्म आई और शाहरुख I think it's the biggest hit of the Hindi film industry.
इसमें कोई शक। Akshay Kumar की सेल्फी रिलीज होने लगी तो आपने उसके साथ एक वीडियो किया।
जी जी
कंगना की फिल्म को भी आपने प्रमोट किया।
जी जी। वो सर, वो इंडस्ट्री वो बोलते हैं कि डिवाइडेड है, वो आई डोंट थिंक इतनी डिवाइडेड है। लोगों की ओपिनियंस हैं, लोगों के ग्रुप्स हैं, लोगों के फ्रेंडशिप्स हैं, बट जब इंडस्ट्री को तकलीफ होती है तो सब साथ में आ जाते हैं।
अब करण जौहर के साथ फिल्म करेंगे?
जी हाँ, जी हाँ, मैं उनके साथ ऑलरेडी कर चुका हूँ।
बहुत सालों पहले कुछ कुछ होता है में आपने उनको, उनके लिए एक सपोर्टिंग एक्टर का काम किया था।
जी हाँ, तो वो ऐसा हुआ था कि वो आई थिंक सैफ अली खान, चंद्रचूर सिंह ने सबने वो रोल करने से मना कर दिया था। तो वो मेरी बहन अलवीरा और उनकी काफ़ी अच्छी दोस्त थी, तो उन्होंने जिक्र किया अलवीरा से, तो अलवीरा ने बोला कि you must do the film. तो मुझे सुनाने को आया, उन्होंने मुझे फर्स्ट हाफ सुनाया, मैं फर्स्ट हाफ में था ही नहीं। मैं बोला काय को वेस्ट कर रहे हो टाइम यार, I am doing that film, my sister is told me do the film, she is a friend of his, I do the film. लेकिन वो हर जगह कहते रहते हैं कि मुझे उनसे बहुत डर लगता है। आपकी पहली पिक्चर में मैंने आपके साथ काम किया, फिर डर किस बात का है? होते रहते हैं।
और एक सुन रहे हैं कि टाइगर थ्री में शाहरुख भी नजर आएंगे आपके साथ।
ये सरप्राइज है।
तो एक और ब्रेक ले लेते हैं इस सरप्राइज के इंतजार में।
जी सर।
और ब्रेक के बाद आपकी अदालत में सलमान खान पर इल्जामात और सवालात का एक और।
और मैं आपके साथ ये केक काट रहा हूँ IndiaTV को दुबई यूएई में मैं लॉन्च करने वाला हूँ।
Thank you. Welcome back. आपकी अदालत में आज हमारे मेहमान हैं सलमान खान। आपकी अदालत में अगला
आपकी अदालत में सुपरस्टार सलमान खान पर इल्जाम है कि ये मनमानी करते हैं।
डायरेक्टर कोई भी हो, फिल्म कोई भी हो, उसके काम के साथ इंटरफेयर करेंगे, फिल्म की स्क्रीन प्ले भी चेंज करेंगे, फिल्म के डायलॉग भी चेंज करेंगे और फिल्म में डांस के जो स्टेप्स हैं वो भी सलमान खान तय करेंगे।
सर सच बोलूं या झूठ बोलूं,
अब आपकी अदालत है, जनता सामने है, तो सच ही बोलना पड़ेगा।
तो जो चीज़ें अच्छी लगती हैं उसको चेंज करने का कोई मायना है नहीं, बट ऐसी भी कुछ चीज़ें होती जो कि अच्छी नहीं होती, तो उन्हें चेंज करना बहुत ज़रूरी होता है। एंड यस, मैं ही नहीं, हम सब करते हैं, क्योंकि वो जो डायरेक्टर हैं वो उन्होंने एक ही डायरेक्टर के साथ काम किया है, वो वे खुद हैं। हमने बहुत सारे डायरेक्टर्स के साथ काम किया है और बहुत सालों का एक्सपीरियंस है, तो वो खुद डायरेक्टर भी एक हेल्थी डिस्कशन के अंदर मान जाते हैं कि ये करेक्ट है या ये करेक्ट नहीं है। और फिर हम भी जब वो हमको एक्सप्लेन करते हैं कि इस सीन के बाद ये सीन आएगा और ये गाना इसलिए ऐसा क्यों है, बिकॉज ये सिचुएशनल गाना है, तो हम भी मान जाते हैं। तो जो फिल्म मेकिंग है वो एक टीम वर्क के साथ होता है।
ये अच्छी बात है सलमान, आपने एक्सेप्ट किया, ये माना, इसको टालने की कोशिश नहीं की। लेकिन आ, मैं सुनता हूँ कि फिल्म का नाम भी बदल देते हैं। ये जो अभी फिल्म आई है, इस फिल्म का नाम पहले रखा गया था कभी ईद कभी दिवाली।
ये इसके ऊपर थॉट था सर, थॉट था कभी ईद कभी दिवाली, लेकिन जिस हिसाब से ये फिल्म बन रही थी, जो एक पहले की स्क्रिप्ट थी और फिर बाद की स्क्रिप्ट, जो आप बोल रहे हैं कि इंटरफेयर करता हूँ, इंटरफेयर नहीं करता सर, मैं मदद करता हूँ, <laughs> मैं कंट्रीब्यूट करता हूँ। <laughs> पिक्चर चली है, पिक्चर आप लोगों को अच्छी लगी तो अच्छी बात है ना। अब वो वो हमारे डायरेक्टर हैं, वो खुद राइटर हैं, उन्होंने मेरे साथ दो पिक्चरें पहले भी की हैं, रेडी भी की है, और तो वो काफ़ी होशियार हैं।
तो इसमें कौन से डायलॉग लिखे, किसी का भाई किसी की जान में?
सर ये इस फिल्म का टाइटल था भाईजान, भाईजान, और मेरे फादर को अभी भी ये किसी का भाई किसी की जान का टाइटल वो अभी भी उनको अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि वो ऐसा लगता है कि वो टाइटल होना ना वन वर्ड होना चाहिए था। But I just thought that Bhaijaan was too bro bro guy guy title, you know that, so I didn't want that that सिर्फ लड़के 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 पिक्चर देखने को आए।
मतलब सिर्फ भाईजान नहीं होना चाहते, किसी की जान भी आप होना चाहते।
जी हाँ, या करेक्ट है। तो वो एक भाई भी है और जान भी है, so that women, and it's actually it's like the women love the film, it's romance, you know, action वैक्शन तो है ही, हर पिक्चर में होता है, कॉमेडी है, but that romance of this film is so beautiful. And in India, I don't know about here, um, the women audience have, you know, started going to the theaters to watch this film because वो जो एक फैमिली जो है, एक जो हमारा कल्चर है, यू नो, भाइयों की बॉन्डिंग है, उनकी girlfriends, you know, everyone together in the South family and the in-laws and what he does for the in-laws. So all the women have started seeing the film right now. So I didn't want this to be, um, I wanted this to be सबकी फिल्म. राइट?
नाम अच्छा है, लोगों को पसंद आया, लोग ये फिल्म देख रहे हैं, लेकिन इसकी कुछ डायलॉग भी आपने लिखे?
जी हाँ, वो इम्प्रोवाइज हो जाते हैं सर, इम्प्रोवाइज हो जाते हैं।
मैं सुना कि ये जो डायलॉग हैं जो बहुत फेमस हुए हैं, आ, मुझ पे एक एहसान करना,
हाँ सर, वो शॉट के पहले निकल आता है कभी-कभी, और वो आई थिंक वो, um, वो रियल लाइफ से निकल आता है। I am doing you favour sir, do me favour, don't do any favour, don't want a favour. तो वो डिपेंड करता है कि what you going through and stuff like that. तो ये सब डायलॉग खुद के भी नहीं है, ये लाइफ में किसी ना किसी से सुने होंगे या यू नो वो चीज़ें याद रखी होंगी और वो सिचुएशन ऐसा आ गया कि वो यू नो जो रियल लाइफ की चीज़ है वो हम डाल सकें फिल्म के अंदर। That's why they catch on also.
तो ये रियल लाइफ में कहाँ सुना था कि तुम में इतने छेद करेंगे?
ये सर ये आ, उन्हीं का डायलॉग था, हमारे डायरेक्टर साहब का। And I was very awkward saying that dialogue.
मुझे डायरेक्टर साहब ने बताया कि आपका डायलॉग था।
वो जो पादने वाला dialogue was very awkward. I mean, it's not a, it's like I just feel that. So I had to do that. I had to do all that stuff after that. But that film was a fantastic film.
आजकल एक ट्रेंड बना है सोशल मीडिया पर, कोई भी फिल्म रिलीज होती है उससे पहले ही बॉयकॉट बॉलीवुड चलने लगता है। फिल्म का ट्रेलर, फिल्म का नाम, पोस्टर देखकर ही कैंपेन शुरू हो जाता है।
सर ये तो बहुत पहले से ही चलता आ रहा है सर। अभी तो सोशल मीडिया पे चलता है। पहले um, मोर्चा आते थे घरों के बाहर और थिएटरों के बाहर। But you need to, it's a part and parcel, you need to handle it. हमारी एक फिल्म थी लव
लवरात्रि।
लव रात्रि, वो टाइटल था। They had an objection on that. So they said also why they had an objection, because, you know, it's a festival, you know, it should not look, you know, that it's just, you know, don't make it frivolous. So I agreed to them in a second. I said, Love Yatri chalega. I said, chalega. I said, no, Love Yatri. That. So there's no, like Bajrangi Bhaijaan. So uh, we went to the, very politely, this, the censor board said, yaar ye Bajrangi Bhaijaan, ye change kar do, you know. So I said, agar ye Punjab जा रहे होते तो ये होते बजरंगी पाजी, अगर ये यूपी जा रहे होते तो होते बजरंगी भैया, अगर ये महाराष्ट्र आ रहे होते तो ये होते बजरंगी भाऊ, यू नो। सो ये था। सो देन दे अंडरस्टैंड, ये पाकिस्तान जा रहे हैं तो ये बजरंगी भाईजान हो गए। So they understand, understood then in second and they just give the the go ahead.
Bajrangi Bhaijaan को लोगों ने पसंद किया और बहुत ही ज़्यादा पसंद किया। आपको लगता है कि एक्टिंग के लिहाज से आपकी one of the best?
Sir वो उसमें कोई एक्टिंग थी नहीं, क्योंकि वो फिल्म ही इतनी बढ़िया थी कि सेट पर पहुंचो और you just start feeling it. ये जैसे कि मैं जब मैं सूरज बड़जात्या साहब के साथ शूटिंग करता हूँ, और जब उनके सीन्स आते हैं मेरे पास तो मैं तो सोचता हूँ कि यार मैं, मुझे क्या हो गया यार, this guy has gone purer and purer and I am just going in the opposite direction. You know, I am, I am not feeling that, that, that I am, that the niceness. और फिर हैंगिंग आउट विद सूरज बड़जात्या फॉर सम टाइम, फिर वो एक, एक क्लीन अप शुरू हो जाता है। एंड देन लाइक आफ्टर बहुत समय के बाद I did, um, Prem Ratan Dhan Payo with him. वो मुझे टाइम लगा उस फिल्म के अंदर। ऐसा लगता है कि ये, ये अच्छाई की ना, ये अभी फ्रॉड एक्टिंग हो रही है। I have lost that innocence in me. And then spending time with him and hearing him talk, and because he is same way only, he just grown thousand times, thousand folds. तो अब जैसे कि, अ, ये फिल्म, अ, Bajrangi Bhaijaan, I just thought in Bajrangi Bhaijaan climax, जो कि कबीर और मैंने बहुत, और हम भूल गए। And Rajamouli also, uh, pointed out to, uh, his father, Mister Vijayendra Prasad, कि that visual was not supposed to be of Nawazuddin Siddiqui. That last visual of that Munni going to the mother should have been Pawan's, should have been mine. Because out here, कि मैं छोड़ के आऊँगा, मैं छोड़ के आऊँगा, मैं छोड़ के आऊँगा, मैं छोड़ के आऊँगा, और एंड में नवाजुद्दीन को देते हैं कि जा तू छोड़ के आ। अब वो ऐसा होना चाहिए था उस फिल्म के अंदर। पिक्चर तो बहुत बड़ी हिट है, you know, I just feel that वो अगर आ जाता उसके अंदर तो this film would have been कि that emotion that he sees that the mother and the child get together and then he gets shot. It would have been the most beautiful scene ever. हैं लोगों को।
तो ये कुछ फिल्में जहां आपकी मनमानी नहीं चली।
हाँ सर, और पिक्चर, पिक्चर भी अच्छी खासी चली, लेकिन ये कह रहा हूँ कि अगर ये चीज़ें होती तो वो और बड़ी हिट होती।
संजय लीला भंसाली के साथ आप फिल्म करने वाले थे।
जी सर, इंशाल्लाह, इंशाल्लाह नहीं हुई, इंशाल्लाह कोई और पिक्चर हो जाएगी।
एक जो इमेज थी एक ज़माने में salman khan ने अपनी बनाई थी बैड बॉय, वो इमेज आपने बदली है।
So, but now there's a nice relationship. क्या वो फोटोग्राफर्स आते हैं, they take pictures, they sell those pictures, they make money.
हाँ, give them the pictures. भाई इधर लेफ्ट लेफ्ट लेफ्ट, भाई राइट राइट राइट, भाई ऊपर ऊपर ऊपर, भाई भाई नीचे नीचे, भाई एक और भाई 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 इधर उधर इधर भाई भाई थोड़ा सा भाई स्माइल भाई भाई ये हो गया, thank you thank you, out. So I do that, then I also go and into them, और वो भी मेरे साथ पिक्चर ले लेते हैं, तो I do that now. But at that point of time there was young लड़के थे जो कि आज you know they mature and they realize, the journalist they realize their mistakes that they they had gotten very caustic. वो बड़े ही मीन um, हो गए थे उस वक्त, और फैमिली लाइफ के अंदर, और you know um, अभी तो क्या होता है कि कुछ हो जाए तो सोशल मीडिया के ऊपर पाँच मिनट में आ जाता है, बिफोर इवन नो इट। उस वक्त ना हम पंद्रह दिन टेंशन में रहा करते थे, एक महीने टेंशन में रहा करते थे कि ये क्या छाप रहे हैं। अरे that used to kill you, that used to kill you. अब कुछ हो गया तो सर थर्टी सेकेंड्स फाइव मिनट्स के अंदर आ गया सोशल मीडिया के ऊपर। अब वो टाइम ही नहीं मिला, आ गया, अब क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं। अब वो दैट टेंशन के अंदर, अच्छा this they are writing about this affair of mine, अब वो इस जर्नलिस्ट को कांटेक्ट करो, उस जर्नलिस्ट को कांटेक्ट करो, इसके थ्रू वो निकालो आर्टिकल, ये करो वो करो। That one month you could not concentrate on your work. It used to be so traumatic, and they used to hurt you where it hurts, or become friends with, with people and take out gossip and, you know, write these things. And I think all of them have realized that, and they all have said that, you know, we were young, we wanted to do something. So I said, but you did wrong, you did wrong. So now they're all mature and they're all okay now. But वो टेंशन बहुत हुआ करता था उस वक्त <laughs> कि गर्लफ्रेंड को पता चलेगा, और हीरोइनों के साथ ये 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 टॉपिक, ये it was, it was very messed up, very messed up.
काम को लेके इस बात की बहुत चर्चा है जो आपने कहीं कहा कि हम पांच लोग हैं, हम जल्दी छोड़ने वाले नहीं हैं अभी,
नहीं छोड़ेंगे सर, नहीं छोड़ेंगे। सभी अपने अपने एक तरीके से अपना
जिसमें सलमान खान, शाहरुख खान, अक्षय कुमार, अजय देवगन।
अजय देवगन, Aamir. So we will all, we will all do our best to entertain you people and the best so that you look at us and you take care of your health and be healthy and be good.
Even though we bleed, we hurt, घुटनों में दर्द है, एंकल में दर्द है, पीठ में दर्द है, पिट गए, नाक टूट गई, फ्रैक्चर हो गया, लिगामेंट फट गया, जो भी प्रॉब्लम्स होंगे हमारे साथ, we will still give it our best till the very end. आपको, आपको हमारी, हमारी तकलीफ भी आपको वो स्क्रीन पे नहीं दिखाई देगी, ये गारंटी। वो मेहनत दिखाई देगी, वो तकलीफ नहीं दिखाई देगी, because we will do it smiling, we will do it laughing, we will take it head on, head on.
Salman, ऐसा लग रहा है कि 9 साल पहले जिस सलमान को आपकी अदालत बुलाया था, उसमें और आज सलमान में बहुत फर्क आ गया है।
<laughs> I don't know sir, thinking. Sir आपने सवाल इतने अच्छे अच्छे पूछे। अब इस साल is a war with myself, is an apology to myself for all the things that I've done. जब आप खुद अपोलोजाइज अपने आप से करते हैं और खुद एक वॉर, एक संघर्ष पे जाते हैं अपने आप से, तो बाहर बहुत कम माफ़ियाँ मांगनी पड़ती हैं आपको। और, um, बस यही कि I think everyone should just see a better version of themselves, and that is what I have been trying for the longest time. हर एक गलत चीज़ कम करो, हर एक अच्छी चीज़ को बढ़ावा दो।
सलमान, आपने बहुत अच्छे जवाब दिए।
फिर भी मैं गिल्टी हूँ। <laughs> Thank you very much. Thank you. You guys are wonderful. Thank you.
Salman, एक अनाउंसमेंट मैं यूएई के लोगों के लिए करना चाहता हूं।
जी, जरूर।
सलमान खान का जो शो हमने दुबई में किया, ये जिस दिन टेलीकास्ट होगा उस दिन से आप IndiaTV को यूएई में देख पाएंगे।
अरे वाह,
सलमान के शो के साथ हम शुरुआत करेंगे एतिसलात और डीयू पर आप IndiaTV देख पाएंगे। ये मुझे लगता है कि हमारा जो आपने प्यार दिया है उसका हम ये ऋण चुका रहे हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच।
that's good news.
आइए, तो ये लॉन्च है IndiaTV का यूएई में, and thank you very much Salman for doing this.
Thank you, thank you, thank you Sharma ji. I am honoured कि ये लॉन्च है, मैं पहले एपिसोड में हूँ और मैं आपके साथ ये केक काट रहा हूँ।
आप
IndiaTV को दुबई यूएई में मैं लॉन्च करने वाला हूँ।
थैंक यू। अब ये मैं आपको इसका एक, पता नहीं आपको कितना शुगर अलाउड है, लेकिन थोड़ा बहुत
हाँ, ये इतना तो अलाउड ही है।
Thank you very much. You've been a very, very good audience and really, really grateful to you for being here and being so supportive. Thank you very much. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.